तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि इंडियन एयरफोर्स का एग्जाम मात्र और 20 डेज बच गया है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको इस 20 डेज का पूरे रूटीन एक्सप्लेन करने वाला हूं कि आपको कैसे कैसे इस 20 डेज में क्या-क्या करना चाहिए ताकि आपका जो तैयारी है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीका से अच्छे से हो पाए, ताकि आप इंडियन एयरफोर्स के एग्जाम में इस बार अपना सिलेक्शन ले पाए और आपका जो सपना है इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन करने का वो आपका सपना साकार हो पाए। तो दोस्तों देखिए ये आपका जो 20 डेज है उसमें आपको क्या-क्या करना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले आपको एवरी डे दो सेट बनाना चाहिए, चाहे आप किसी भी पब्लिकेशन का सेट ले लें, आपको इंडियन एयरफोर्स से रिलेटेड जो आपका प्रीवियस ईयर का सेट है उसे आप कम से कम डे में दो बार बनाएं, मॉर्निंग में और एक इवनिंग में। और जो इसमें से आप एक मॉर्निंग में और इवनिंग में सेट बनाते हैं उस सेट को बनाते वक्त आपको जिस चैप्टर से या भी जिस सब्जेक्ट से जिस चैप्टर जिस भी सब्जेक्ट में जिस भी चैप्टर से आपको उस सेट में क्वेश्चंस नहीं बन पा रहा है, और जब आप सेट बनाएंगे तो आपको इस चीज़ को पता चलेगा कि आपको आखिर कौन से सब्जेक्ट से कौन से चैप्टर का क्वेश्चंस नहीं बन पा रहा है। तो फिर आप जो बीच में आपको दिन में समय बचता है उस टाइम में आपको उस चैप्टर से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस को देखना है और उसको अच्छे से पढ़ना है, ताकि फिर आप जब नेक्स्ट डे नेक्स्ट सेट को बनाएं तो आपको उस चैप्टर से जो क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा था वो भी क्वेश्चंस आसानी से सॉल्व हो पाए। तो इस तरीका से आपको एवरीडे दो सेट बनाना है और उस दो सेट में जिस सब्जेक्ट से जिस चैप्टर से आपको क्वेश्चंस नहीं बन पा रहा है उस चैप्टर को फिर डे में आपको पढ़ना है। इस तरीका से यदि आप पढ़ेंगे तो मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि आपका जो तैयारी है वो बहुत ही स्ट्रांग हो पाएगा। तो आपको अभी ये जो रूटीन है पंद्रह दिनों तक फॉलो करना है और जो बीच में पाँच दिन का समय है तो मैं फिर मैं आपको एक वीडियो लेकर आऊँगा फिर और, और मैं फिर आपको बताऊंगा कि आखिर उस पाँच डेज में आपको क्या करना चाहिए। लेकिन अभी पंद्रह डेज तक आपको एवरी डे दो सेट बनाना बहुत ही ज़रूरी है यदि आप चाहते हैं इंडियन एयरफोर्स में जॉब करना, यदि आप चाहते हैं, यदि आपका सपना है इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन करना, तो मैं कहता हूं कि आप एवरीडे दो सेट बनाएं और इस दो सेट बनाने के बाद आपको जिस भी सब्जेक्ट या जिस भी चैप्टर में प्रॉब्लम हो उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आप उस चैप्टर को फिर से पढ़ें और जब नेक्स्ट क्वेश्चंस बनाएं तो उसे आप सुधारने की कोशिश करें। इस तरीका से यदि आप पढ़ेंगे तो आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। और दोस्तों यदि आपका कोई डाउट हो यदि एयरफोर्स से रिलेटेड तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि मैंने आज इस वीडियो में आपको जो कुछ भी बताया हो वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा और आप इस चीज़ को अपने इंडियन एयरफोर्स के एग्जाम में इस 20 दिन में ज़रूर फॉलो करेंगे।